अब हम कुछ अकार्बनिक गैसेस के बारे में जानेंगे, जिसमें कि हम कार्बन के कुछ ऑक्साइड देखेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड। तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, ये कार्बन के ही दो ऑक्साइड होते हैं, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना कार्बन मोनोऑक्साइड संदूषण का मुख्य स्रोत होता है। तो इसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड की तुलना में जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो हम कह सकते हैं कि और अधिक प्रदूषक का, कॉन्टामिनेंट्स का बहुत मुख्य स्रोत माना जाता है। तो यहाँ पर हम कार्बन मोनोऑक्साइड की बात करें तो कार्बन मोनोऑक्साइड का जो स्रोत होता है वो ऑटोमोबाइल वाहन जो होते हैं उसके इंजनों में पेट्रोल और डीजल, इसका जब अपूर्ण ईंधन, अपूर्ण दहन होता है तो इनके अपूर्ण दहन से कार्बन मोनोऑक्साइड प्राप्त होता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कार्बन मोनोऑक्साइड किन किन कारणों से बनता है, कैसे कैसे ये वायु प्रदूषण का कारण बनता है। तो जब ये अपूर्ण दहन होता है ऑटोमोबाइल वाहन जो है उसके इंजन में जब इसका अपूर्ण दहन होगा इसके ईंधनों का, तो three C plus O two is equal to two C O plus C O two बना, यानी कार्बन मोनोऑक्साइड भी बना और कार्बन डाइऑक्साइड भी बनता है। तो यहाँ पर ऑटोमोबाइल का जो पूरा क्षेत्र है, मोटर गाड़ियों में जो दहन होता है पेट्रोल का, डीजल का, वो एक बहुत बड़ा सोर्स होता है जो कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड का सांद्रण लगातार वातावरण में बढ़ाने का। ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है, यदि इसको समाहित करने वाला कोई ना हो तो धीरे-धीरे ये वातावरण में कार्बन मोनोऑक्साइड इतना अधिक हो जाएगा कि कुछ वर्षों में या आने वाले जो भी वर्ष हैं वहां पर ये कार्बन मोनोऑक्साइड लगातार दुगना या चार गुना तक भी हो सकता है, जो बहुत सारे समस्याओं को भी जन्म देगा या और जन्म दे भी रहा है। तो ये इसको समाहित कराने के लिए या इसको कम कराने के लिए बहुत सारे उपाय आवश्यक हो गए हैं। जब हम देखते हैं कि मिट्टी के भीतर भी बहुत सारे जो जीवाणु होते हैं, मिट्टी के अंदर जो बहुत सारे कुछ जीवाणु होते हैं जो कि कार्बन मोनोऑक्साइड गैस को नष्ट कर सकते हैं। यानी यहाँ पर हम कुछ ऐसे उपाय या ऐसे कुछ कारण देख लेते हैं जिसकी वजह से ये कार्बन मोनोऑक्साइड को वायुमंडल में प्रवेश कराने से या वायुमंडल में इसकी सांद्रता को बढ़ने से कम किया जा सके। इसी तरह से वायुमंडल में बहुत सारे हमने देखा रिएक्शंस को, तो उसमें बहुत सारे मुक्त मूलकों की अभिक्रिया देखी हमने। तो इसमें जैसे हाइड्रोक्साइड का मुक्त मूलक है, ओ ओ एच का मुक्त मूलक है, या कार्बन मोनोऑक्साइड का ये जो मुक्त मूलक होते हैं, ये मुख्य रूप से जो हाइड्रोक्साइड मुक्त मूलक है या OOH मुक्त मूलक है, ये मुख्य रूप से कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित कर सकते हैं। तो ये भी कार्बन मोनोऑक्साइड की सांद्रता को वायु में कम करने का एक कारण बन सकते हैं। इसी तरह से जो परमाणवीय ऑक्सीजन होता है, ये ओजोन आदि कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीकृत कर सकते हैं। यानी जो भी ऑक्सीकारक के रूप में यदि हम ओजोन को ले लें या ऑक्सीजन को ले लें तो ये कार्बन मोनोऑक्साइड को कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित कर सकते हैं। तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो कम करने के लिए कुछ इस तरह से किया जा सकता है। यहाँ पर हम जानेंगे कि कार्बन मोनोऑक्साइड के कौन-कौन से हानिकारक प्रभाव हैं। तो जब हम रक्त की बात करते हैं तो रक्त में ये कार्बन मोनोऑक्साइड एब्जॉर्ब हो जाता है। यदि वायुमंडल में कार्बन मोनोऑक्साइड की सांद्रता बढ़ जाए तो ये रक्त में बहुत जल्दी जल्दी अवशोषित हो जाता है और जब ये कार्बन मोनोऑक्साइड रक्त में अवशोषित हो जाता है तो फिर ये बहुत सारी समस्याएं उत्पन्न करता है। श्वसन से संबंधी पेशी दुर्बलता लेकर आता है और कई बार हम देखते हैं कि इससे कमजोरी आ जाती है, कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा यदि शरीर में बढ़ती है और इसकी वजह से चक्कर भी आने लगते हैं। ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ये हमारी लाल रुधिर कणिकाओं के साथ क्रिया कर लेती है या लाल रुधिर कणिकाओं में जो हीमोग्लोबिन है उसके साथ ये क्रिया कर लेती है, तो उनके साथ क्रिया करके ये कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बना लेती है। तो ये जो एच बी है या हीमोग्लोबिन है ये कार्बन मोनोऑक्साइड से रिएक्ट होता है और एच बी सी ओ या फिर इसे कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन कहते हैं, इसमें ये परिवर्तित हो जाता है। तो ये जो कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनता है, जो कि चूंकि हीमोग्लोबिन का जो कार्य है वो ऑक्सीजन को पूरे शरीर में परिवहन करने का कार्य होता है, लेकिन यदि ये कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बन जाता है तो रक्त की ऑक्सीजन को लेकर जाने की आ, का जो गुण है कि वो पूरे शरीर में ऑक्सीजन को प्रवाहित करता है, हीमोग्लोबिन सहायक होता है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन के रूप में वो पूरे शरीर में फैलता है। यदि कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ जाती है तो ये जो हीमोग्लोबिन द्वारा ऑक्सीजन का प्रवाह करने का जो दर है वो कम होने लगता है और कई बार मृत्यु भी हो सकती है, क्योंकि यदि ऑक्सीजन अलग-अलग अंगों में समय पर नहीं मिल पाएगा तो मनुष्य की या किसी भी जीव जंतु की मृत्यु भी हो सकती है। तो यदि हम इसको क्वांटिटी के आधार पर देखें तो यदि रक्त में कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन की मात्रा तीन से चार प्रतिशत हो गई तो ऑक्सीजन ले जाने की जो क्षमता है ये हीमोग्लोबिन की बहुत कम हो जाती है और ऑक्सीजन यदि कम पहुंचेगा अलग-अलग अंगों में तो इसकी वजह से कई सारी शारीरिक परेशानियां भी उत्पन्न होंगी, जैसे कि नेत्र दोष हो या सिर दर्द है या कई बार ऑक्सीजन का संतुलन बिगड़ने पर आत्मविश्वास में भी कमी देखने को मिलती है। इसकी वजह से बहुत सारे हृदय संबंधी रोग भी आ जाते हैं और इस वजह से ही कई बार धूम्रपान कम करने की सलाह दी जाती है। कई जो गर्भवती स्त्रियाँ होती है उनमें भी धूम्रपान की आदत होती है, तो यदि ये धूम्रपान करती रहती है तो इस वजह से शरीर में कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है और कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन का जो सांद्रण है वो रक्त में अधिक हो जाता है। इस वजह से कई बार प्री मैच्योर बेबी हो जाते हैं या फिर गर्भपात भी हो सकता है। कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो कई सारी ऐसी बीमारियाँ जो है वो मनुष्य के अंदर उत्पन्न कर सकती हैं। कई बार हम वनस्पति में भी देखते हैं कि वनस्पतियों में पत्तियों का गिरना या समय से पहले उनका पूर्ण परिपक्व हो जाना या किसी भी पौधे में कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा यदि बढ़ गई तो पत्तियों का जो आकार है वो जितना होना चाहिए उससे अलग हो जाएगा या विकृत हो जाएँगी। तो कई सारी विकृत घटनाएँ जो है वो पौधों में भी देखने को मिलती है कार्बन मोनोऑक्साइड के कारण। ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड गैस होती है इसकी प्रकृति यदि देखें तो ये गंधहीन होती है। कार्बन मोनोऑक्साइड गैस गंधहीन होने के कारण इसकी आसानी से पहचान नहीं हो पाती है और जब तक इसकी पहचान होती है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है। ये बहुत ज़्यादा नुकसान वनस्पतियों में, मनुष्यों में, जीव जंतुओं में अपना छोड़ जाती है। बहुत सारे दुष्प्रभाव देखने को मिलते हैं। कई बार कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बढ़ने से मृत्यु भी हो सकती है। कई बार हम वनस्पतियों में इसका और भी प्रभाव देखते हैं। जैसे वनस्पति जगत में कई बार हम देखते हैं कुछ बैक्टीरिया जनित क्रियाएँ भी होती हैं जो लाभकारी भी होती हैं, जैसे कि नाइट्रोजन का स्थिरीकरण। जो जितने भी मटर कुल के पौधे होते हैं उनके जड़ों में राइजोबियम बैक्टीरिया होता है। ये जो राइजोबियम बैक्टीरिया होता है ये वायुमंडल के नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है। तो यदि कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है तो इसके बढ़ने के कारण ये जो बैक्टीरिया है राइजोबियम बैक्टीरिया, इसकी क्रियाशीलता कम हो जाती है। तो इस वजह से नाइट्रोजन का स्थिरीकरण थोड़ा कम हो जाएगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा दुष्प्रभाव है, क्योंकि नाइट्रोजन चक्र में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करना भी एक बहुत बड़ा कारक होता है उस नाइट्रोजन चक्र को चलाने का। तो प्राकृतिक जो संतुलन है उसको बनाने में भी इन घटनाओं का बहुत योगदान होता है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड का वनस्पतियों पर ये भी एक साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। अब कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो कैसे नियंत्रित किया जा सकता है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड का जो नियंत्रण है वो हम जीवाश्म ईंधन जैसे कोल है, पेट्रोलियम है, इनका जहाँ जहाँ पर अपूर्ण दहन होता है वहाँ पर ही हम देख रहे हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न होता है, तो जो कि प्रदूषण को फैलाता है। तो यहाँ पर हमें ये ध्यान रखना होगा इन ईंधनों का जो अपूर्ण दहन हो रहा है वो अपूर्ण दहन ना हो, ज़्यादा से ज़्यादा इन ईंधनों का जब दहन हो तो ऑक्सीजन की उपलब्धता रहे और ऑक्सीजन की उपलब्धता के कारण जब कार्बन मोनोऑक्साइड अपूर्ण दहन से उत्पन्न होता है तो कार्बन मोनोऑक्साइड ना बने। इस कारण से यहाँ जहाँ भी ईंधन का दहन हो रहा है यहाँ पर प्रयास करना चाहिए कि ऑक्सीजन की उपलब्धता, वायु की उपलब्धता बढ़ती रहे। दूसरा है ऑटोमोबाइल इंजनों में जो कार्बोरेटर होता है उसमें पेट्रोल और वायु के मिश्रण का दहन होता है और इसी वजह से कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न होती है। यदि वायु तथा ईंधन का जो अनुपात होता है वो यदि कम होता है तो ज़्यादा मात्रा में कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न होगा। यहाँ पर हम किसी ऑक्सीकारक को उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो कार्बन मोनोऑक्साइड है ज़्यादा बन रहा है वो थोड़ा कम हो जाएगा। यदि हम ऑटोमोबाइल इंजन में कार्बोरेटर में पेट्रोल और वायु के मिश्रण के साथ कुछ ऐसे ऑक्सीकारक भी मिला दें तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो ज़्यादा मात्रा में बन रहा है, ज़्यादा सांद्रण इसका हो रहा है, उसको हम कम कर सकें। अब हम कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में जानेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड वैसे तो प्राकृतिक रूप से वायु में 0.03 परसेंटेज प्रेजेंट ही होता है, लेकिन ये वातावरण में किस तरह से फैलता है तो कई बार हम देखते हैं जो जीवाश्म ईंधन है जैसे कि कोयला, तेल, इन सब के दहन से वातावरण में लगातार कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो फैल रहे हैं। कार्बन डाइऑक्साइड हरे पौधों और जंगलों द्वारा वायुमंडल से प्रकाश संश्लेषण के लिए लगातार लिया जा रहा है। तो क्योंकि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हरे पौधे करते हैं, तो जब कार्बन डाइऑक्साइड का एक चक्र चलता है तो ये प्रकृति में इनका जो प्रतिशत मान है वो एक निश्चित रूप से रहता है। लेकिन लगातार हम देख रहे हैं कि जंगल जो है वो समाप्त होते जा रहे हैं, जंगलों की कटाई होती जा रही है और साथ ही प्रदूषण बढ़ने के कारण कार्बन डाइऑक्साइड की वायुमंडल में जो मात्रा है वो भी बढ़ती जा रही है। तो इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड असंतुलित होता जा रहा है। तो जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को देखते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड किन किन स्रोतों से है वायुमंडल में, तो उसमें जैसे उद्योग हैं या जीव जंतुओं से या यातायात के साधन हैं उनसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ये प्राप्त होता है वायुमंडल में। और ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है कई यौगिकों के रूप में समुद्र में भी रहता है, जैसे कि कार्बोनेट्स के रूप में, कार्बोनेट आयन के रूप में, बाइकार्बोनेट आयन के रूप में, हरे पेड़ पौधों द्वारा ये लिया जाता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड के स्रोत और सिंक को हम इस तरह से चित्र द्वारा दर्शा सकते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड किन किन स्रोतों से वायुमंडल में फैल रहा है और कौन-कौन से इसके स्रोत हैं, कौन-कौन से इसके सिंक हैं।
जैसे यहाँ पर आप देखिए कि कार्बन डाइऑक्साइड के जो स्रोत हैं और इन स्रोतों के साथ यहाँ पर हमने सिंक को भी दर्शाया है। यहाँ पर पेड़ पौधे हैं, जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो कार्बोनेट और बाई कार्बोनेट के रूप में समुद्र में किस तरह से प्रेजेंट होते हैं। समुद्र के जल में कई कार्बनिक जो पदार्थ होते हैं उनमें भी हम देखते हैं कि कार्बन की मात्रा होती है, जहाँ कहीं-कहीं पर ये कार्बनिक पदार्थ जब दहन होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड भी निकलता है। तो यहाँ पर हमने कार्बन डाइऑक्साइड के स्रोत और सिंक के बारे में जाना। अब हम थोड़ा विस्तार से देखेंगे कि जो इसके स्रोत हैं वास्तव में ये क्या हैं। जैसे हमने देखा कि जनरली जो कार्बनिक यौगिक होते हैं उनका जब दहन होता है तो कोई भी कार्बनिक यौगिक जैसे मीथेन, एथेन, ब्यूटेन, इनका जब भी दहन होता है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्रिया होती है, तो इस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड और जल निकलता है। बहुत सारे जो औद्योगिक निर्माण वाले क्षेत्र होते हैं वहाँ भी कई तरह की रासायनिक क्रियाएं होती हैं, तो इन रासायनिक क्रियाओं से भी कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। ऐसे ही पौधों में हम देखते हैं कि पौधों का जब जैविक अपघटन होता है, चूँकि पौधे में भी हम देखते हैं कि कार्बनिक यौगिक प्रेजेंट है, क्योंकि वो भी एक ऑर्गेनिक कंपोनेंट है, उस पौधे का भी यदि विघटन होता है, उसमें प्रेजेंट जो कार्बन है ऑक्सीजन से क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बना लेता है। इसी तरह से वनस्पति हैं, ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं, जबकि जीव जंतु मनुष्य जो है कार्बन डाइऑक्साइड श्वसन की क्रिया के दौरान बाहर निकालते हैं। इसी तरह जो सिंक है, यदि हम सिंक की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड को समाहित करने वाला सबसे बड़ा यदि देखा जाए सिंक, ये समुद्र होता है। समुद्र में हम देखते हैं कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो बाइकार्बोनेट कार्बोनेट के रूप में प्रेजेंट होता है। वनस्पति जगत में होने वाले प्रकाश संश्लेषण की क्रिया भी कार्बन डाइऑक्साइड के अधिकता को समाप्त करता है, क्योंकि लगातार कार्बन डाइऑक्साइड वनस्पतियों द्वारा ग्रहण किया जाता है। यदि उस मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड उपलब्ध ना हो, उसकी उपलब्धता कम होती जाएगी, तो वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड का जो नियमित मान है वो भी कम होने लगता है। कार्बन डाइऑक्साइड घुल करके ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है जब वो समुद्र में मिलते हैं तो कार्बोनेट, बाइकार्बोनेट या बहुत सारे जो कार्बनिक यौगिक है वो बना लेते हैं। अब हम जानेंगे कि कार्बन डाइऑक्साइड के क्या-क्या दुष्प्रभाव हैं। चूँकि प्रकृति में कार्बन डाइऑक्साइड तो संतुलित बना हुआ है श्वसन की क्रिया और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के होने के कारण, लेकिन फिर भी हम देख रहे हैं कि आज के समय में बहुत अधिक जीवाश्म ईंधनों का प्रयोग हो रहा है, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड लगातार वातावरण में बढ़ता जा रहा है और साथ-साथ में जंगलों की कटाई होती जा रही है, तो इस वजह से प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में भी कमी आ रही है क्योंकि वनों की मात्रा कम होती जा रही है। तो हम देख रहे हैं कि लगातार कार्बन डाइऑक्साइड का जो सांद्रण है वो बढ़ता जा रहा है, क्योंकि वनों की कटाई होने से वहाँ प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कम हो जाएगी, तो कार्बन डाइऑक्साइड जितना यूज़ होना चाहिए पेड़ पौधों के द्वारा उतना यूज़ नहीं हो पा रहा है, तो वह मात्रा प्रकृति में बढ़ती जा रही है।
पृथ्वी का जो तापमान है, जिसे हम ग्लोबल वार्मिंग के रूप में भी आज समझते हैं, तो ये भी कार्बन डाइऑक्साइड के लगातार बढ़ने के कारण बढ़ता जा रहा है। या हम यहाँ पर पृथ्वी के तापमान में वृद्धि हो रही है, इसे हम ग्रीन हाउस या जिसके कारण जलवायु पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है, तो इस वजह से भी कार्बन डाइऑक्साइड का सांद्रण बढ़ना प्रकृति के लिए, हमारी पृथ्वी के लिए हानिकारक होता है। जैव निम्नीकृत प्रदूषक, इसके बारे में हमने देखा कि जो आसानी से प्रकृति में उपस्थित किसी भी सूक्ष्म जीवाणु द्वारा या ऐसे प्रदूषक आसानी से जो उपचारित किए जा सकते हैं, जो आसानी से अपघटित किए जा सकते हैं, उन्हें हम जैव निम्नीकृत प्रदूषक कहते हैं, जिसमें कि जो घरेलू अपशिष्ट हैं, गाय का गोबर है या जो भी हम घर में प्रयोग करते हैं, सब्जी, फलों के छिलके, ये सारे जो है जैव निम्नीकृत होते हैं, जिसका आसानी से उपचार किया जा सकता है या इसको हम रीयूज़ करके भी कई चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद हम देखेंगे अजैव निम्नीकृत जो प्रदूषक होते हैं, इसके अंतर्गत ऐसे प्रदूषक आते हैं जो आसानी से निम्नीकृत नहीं किए जा सकते हैं, जिसका हम किसी विशेष विधि के द्वारा भी उपचार करके उसका विघटन नहीं कर पाते हैं। और कई बार देखा जाता है कि ये प्रकृति में कई वर्षों तक ऐसे ही पड़े रहते हैं। कुछ ऐसे अजैव निम्नीकृत होते हैं जिनका अपघटन होने में बहुत ज़्यादा समय लगता है, तो बहुत ही धीमी गति से इसमें निम्नीकरण की क्रिया होती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बहुत जो अल्प मात्रा की भी मानव एवं जो पौधे हैं उनके लिए हानिकारक होती हैं। इस तरह के जो जैव अनिम्नीकृत प्रदूषक होते हैं, जिसमें बहुत सारी धातुएं आती हैं, प्लास्टिक है, धातुओं में जैसे एल्यूमिनियम है, मरकरी है, डीडीटी कुछ कंपाउंड्स होते हैं, और धातु हैं जैसे barium, iron, manganese, lead, arsenic, ये सारी जो धातुएं होती हैं ये अजैव निम्नीकृत होती हैं, जिनका अपघटन आसानी से नहीं होता है। साथ ही कुछ रेडियोधर्मी पदार्थ होते हैं, कुछ नाभिकीय अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, जिनका भी आसानी से अपघटन नहीं होता है। अगला हम देखेंगे नाइट्रोजन के ऑक्साइड। तो नाइट्रोजन के ऑक्साइड में जैसे हम नाइट्रोजन डाइऑक्साइड NO2 के बारे में जानेंगे, ये भी बहुत एक विशेष प्राकृतिक प्रदूषक होता है और इसमें कई और ऑक्साइड्स आते हैं जैसे कि N2O है, NO है, ये सारे जो हैं वो द्वितीयक प्रदूषक कहे जाते हैं। जनरली जो NO है वो प्राथमिक प्रदूषक होता है और N2O और NO2 जो है वो द्वितीयक प्रदूषक होते हैं। तो यहाँ पर हम इसके स्रोत हैं, इनके बारे में जानेंगे। जब आसमान में बिजली चमकती है तो उसकी वजह से जो ये है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, ये उत्पन्न होता है। और कैसे उत्पन्न होता है, क्योंकि हमारे वायुमंडल में हम देख रहे हैं कि बहुत अधिक मात्रा में जब टेम्परेचर बढ़ जाता है तो ऐसी स्थिति में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की क्रिया होती है और बिजली के चमकने से टेम्परेचर बढ़ता ही है, तो नाइट्रोजन ऑक्सीजन की क्रिया से नाइट्रिक ऑक्साइड NO बनता है।
दूसरा हम देखेंगे कि जो ऑटोमोबाइल इंजन है या ताप विद्युत जो संयंत्र होते हैं, वहाँ भी बहुत अधिक उच्च ताप के कारण नाइट्रिक ऑक्साइड का निर्माण होता है। बहुत सारे ऐसे उद्योग हैं जहाँ से नाइट्रिक ऑक्साइड निकलता है और इसके साथ साथ दूसरे भी ऑक्साइड जैसे N2O है, NO2 है, ये सारे निकलते हैं। प्राकृतिक और जैविक क्रियाओं से हम देखते हैं कि NO2 बनता है। जंगलों में आग लग जाने के कारण भी कई बार NO2 gas जो है वो उत्पन्न होती है या नाइट्रोजन के जो अन्य ऑक्साइड्स हैं वो भी उत्पन्न होते हैं। यहाँ पर हम कुछ इसके रासायनिक अभिक्रियाओं को देखते हैं। जैसे हमने देखा कि नाइट्रोजन और ऑक्सीजन बहुत अधिक उच्च ताप पर N2 plus O2 अधिक तापमान पर NO में परिवर्तित हो रहा है, तो 2NO यहाँ पर बैलेंस करने के लिए लिखेंगे। दूसरा हम देख रहे हैं 2NO plus N2 is equal to 2N2O यानी नाइट्रस ऑक्साइड बना। अगला हम देख रहे हैं 2NO plus O2 is equal to 2NO2 nitrogen dioxide. तो ये तीनों जो रिएक्शन है जिसमें हम देख रहे हैं कि प्राथमिक प्रदूषक NO है और प्राथमिक प्रदूषक से बना है द्वितीयक प्रदूषक N2O और NO2। प्राथमिक प्रदूषक पहले से है प्रकृति में, द्वितीयक प्रदूषक प्रकृति में होने वाले बहुत सारे ऐसे रासायनिक क्रियाएं होती हैं जिनकी वजह से ये बनते हैं। अब इनके जो ऑक्साइड्स होते हैं यहाँ इनके सिंक के रूप में क्या है? प्रकृति में होने वाले बहुत सारी ऐसी प्रक्रियाएं होती हैं जो इनके लिए सिंक का कार्य करती हैं। जैसे हम देखते हैं कुछ बैक्टीरिया द्वारा होने वाले जैव रासायनिक अभिक्रियाओं और कुछ प्रकाश रासायनिक अभिक्रियाओं में भी NO2 जो है वो बनता है। अब यहाँ पर NO2 जो बना है, ये NO2 का जो अंतिम उत्पाद है वो नाइट्रिक एसिड के रूप में होता है या नाइट्रस एसिड के रूप में भी बनता है। तो यदि हम नाइट्रिक ऑक्साइड देखें तो 2NO plus ऑक्सीकृत होगा यानी O2 से क्रिया किया तो यहाँ बनता है 2NO2। और ये जो 2NO2 है यहाँ हम बैलेंस करने के लिए 3NO2 ले रहे हैं, लेकिन है यही नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। ये जब जल से क्रिया करता है तो नाइट्रिक अम्ल बना और नाइट्रिक अम्ल के साथ बनता है नाइट्रिक ऑक्साइड। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि जो नाइट्रिक ऑक्साइड है इसका जो अंतिम उत्पाद है वो नाइट्रिक अम्ल के रूप में बनता है। यहाँ पर हम देखेंगे कुछ नाइट्रोजन के डाइऑक्साइड का रिएक्शन। तो नाइट्रोजन के डाइऑक्साइड में यदि हम NO2 लेते हैं तो 4NO2 plus 3O2 is equal to 4NO3 plus oxygen बना। और यहाँ पर जो नाइट्रेट और नाइट्राइट यानी कि NO3 और NO2, nitrogen dioxide और NO3, ये दोनों क्रिया करते हैं तो बनता है N2O5 nitrogen pentaoxide. ये नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड भी द्वितीयक प्रदूषक माना जाएगा क्योंकि ये भी प्रकृति में पहले से नहीं है बल्कि रासायनिक क्रियाओं या प्रकाश रासायनिक अभिक्रिया या कई जो जैव रासायनिक अभिक्रिया उसके दौरान ये बन रहा है। N2O5 फिर से जल से क्रिया करता है और बनता है नाइट्रिक अम्ल 2HNO3। तो नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड जल से क्रिया करके H2O से क्रिया करके ये बनाता है HNO3 nitric अम्ल। अब हम इसके कुछ दुष्प्रभाव के बारे में जानेंगे कि जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड भी हीमोग्लोबिन को प्रभावित करता है कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाकर, उसी तरह से जो नाइट्रिक ऑक्साइड है ये भी हीमोग्लोबिन की क्षमता को घटाता है। साथ ही ये फेफड़ों में इसकी वजह से सूजन भी आ जाता है। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड श्वसन संबंधी कई बीमारियों को बढ़ा देता है और सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड होता है वो विघटित होता है और विघटित होकर के ये परमाणविक ऑक्सीजन बनाता है और यही परमाणविक ऑक्सीजन जो है वो स्मॉग का कारण बनता है। और नाइट्रिक ऑक्साइड की जो अधिकता है इसकी वजह से प्रकाश संश्लेषण की दर भी हम देखते हैं कि कम हो जाती है। तो प्रकृति में ये बहुत ज़्यादा इसका साइड इफ़ेक्ट है नाइट्रिक ऑक्साइड का। और इसमें हम देख रहे हैं कि वनस्पतियों में और भी बुरा प्रभाव पड़ता है, जैसे पत्तियों में हम देखते हैं कि धब्बों का निर्माण हो जाता है, साथ ही पौधों की वृद्धि में भी कमी आती है। यानी ये जो नाइट्रिक ऑक्साइड है वो वनस्पति जगत पर बहुत अधिक बुरा प्रभाव डालता है। नाइट्रोजन के जो बहुत सारे और ऑक्साइड हैं, जैसे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, ये सारे जो है टेफ्लॉन या रेयॉन या सूती जो वस्त्र धागे हैं इनमें भी हानिकारक प्रभाव डालते हैं। रबर पर भी ये प्रभाव डालते हैं। वातावरण में उपस्थित जो ओजोन की मात्रा है उसको भी ये धीरे-धीरे कम कर रहे हैं, उसकी मात्रा को भी ये घटाने का कार्य कर रहे हैं, यानी उस पर भी दुष्प्रभाव पड़ रहा है। अब हम इसे दूर कैसे कर सकते हैं, कैसे इसको नियंत्रित किया जा सकता है? तो कई बार हम देखते हैं कि ऑटोमोबाइल क्षेत्र से या ऑटोमोबाइल के ज़्यादा उपयोग से बहुत अधिक मात्रा में जो नाइट्रिक ऑक्साइड बन रहा है, तो इन नाइट्रिक ऑक्साइड को प्लेटिनम उत्प्रेरक का प्रयोग करके या इसके द्वारा हम दूसरे कंपाउंड बना सकते हैं। जैसे अगर हम प्लेटिनम उत्प्रेरक का प्रयोग करें तो इसके द्वारा नाइट्रोजन या अमोनिया का निर्माण भी किया जा सकता है, इसको हम अपचयित कर सकते हैं तो कुछ यूज़फुल कंपाउंड भी फॉर्म हो सकता है। तो नाइट्रिक ऑक्साइड का जो परसेंटेज है वो कम होता जाएगा और जो हमें उपयोगी यौगिक चाहिए वो भी प्राप्त हो जाता है। इसी तरह से नाइट्रोजन के जो अन्य ऑक्साइड हैं, नाइट्रिक ऑक्साइड या हम N2O, ये इनको छोड़ करके दूसरे जो ऑक्साइड होते हैं ये अम्लीय होते हैं। तो जब इनका नेचर अम्लीय है तो किसी भी क्षार की उपस्थिति में इसको उपचारित किया जा सकता है। जैसे क्षार में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ले लें या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड ले लें, इसके द्वारा इन नाइट्रोजन के ऑक्साइड का उपचार किया जा सकता है और प्रकृति में इसकी मात्रा को घटाया जा सकता है। नाइट्रोजन के ऑक्साइड को कम करने के लिए स्क्रबिंग अम्लों का भी प्रयोग किया जा सकता है। SO2 gas पर भी नियंत्रण इस तरह की क्रिया द्वारा किया जा सकता है।
अब हम सल्फर डाइऑक्साइड के बारे में जानेंगे, SO2। तो SO2 जो है वो जब वायु की उपस्थिति में क्रिया करता है, ऑक्सीजन से क्रिया करता है, तो SO3 बनाता है। और ये जो SO3 है जब ये नमी से क्रिया कर लेती है तो ये H2SO4 में कन्वर्ट हो जाती है। तो हम ये कह सकते हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो प्रकृति में पहले से है तो वो प्राथमिक प्रदूषक है, और SO3 और H2SO4 जो है ये द्वितीयक प्रदूषक की तरह कार्य करते हैं, क्योंकि ये विभिन्न प्रकार के जो रासायनिक क्रिया है उनके फलस्वरूप उत्पन्न हुए हैं। सल्फर डाइऑक्साइड के जो स्रोत हैं इसके अंतर्गत भी हम सबसे इम्पोर्टेंट जो इसका स्रोत है वो जीवाश्म ईंधन ही है। जो कोयला है, पेट्रोलियम है, इनके दहन से 0.3% से 3% तक का सल्फर इसमें होता ही है। और इनको जलाने पर, चूँकि इन ईंधनों में सल्फर प्रेजेंट है, तो जैसे ही ये जलता है या वायु की उपस्थिति में इसका दहन होता है तो सल्फर ऑक्सीजन से क्रिया करके सल्फर डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। अनेक जो धातुओं के अयस्क होते हैं, बहुत सारे ऐसे अयस्क हैं जैसे कि आयरन पायराइट है या कॉपर पायराइट है, तो इन सब में सल्फर होता ही है। ये जो अयस्क होते हैं जनरली ये पायराइट या सल्फाइड के प्रेजेंस में होते हैं। तो बहुत जगह पे हम देखते हैं जब इन अयस्कों से धातुओं का निष्कर्षण होता है तो इस दौरान भी सल्फर डाइऑक्साइड बहुत अधिक मात्रा में वायुमंडल में फैल जाती है। तो यहाँ कुछ रिएक्शन हम देखेंगे कि कैसे जो ये अयस्क हैं वो वायुमंडल में SO2 फैला रही हैं। तो इसमें सबसे पहले हम देख रहे हैं आयरन सल्फाइड। तो F E S two, two F E S two लेते हैं। टू एफ ई एस टू जब ऑक्सीकृत हो रहा है five O two is equal to बनता है F E O plus S O two. तो एफ ई ओ बैलेंस करेंगे तो टू एफ ई ओ प्लस हो जाएगा फोर एस ओ टू। दूसरा हम देख रहे हैं कॉपर सल्फाइड, तो three C U two S plus O two, यहाँ बैलेंस करने के लिए लेंगे three O two is equal to बनता है six C U plus sulphur dioxide, balance करेंगे तो थ्री एस ओ टू प्राप्त होता है। अगला हम देख रहे हैं लेड सल्फाइड। तो ये सारा जो है हम देख रहे हैं अयस्क, जो लेड सल्फाइड है वो गैलेना है, इसका भी जब ऑक्सीकरण हो रहा है थ्री ओ टू से क्रिया हो रही है लेड सल्फाइड की, तो बनता है लेड ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। तो यहाँ लेड ऑक्साइड बैलेंस करेंगे तो two P B O plus two S O two बनता है। तो यहाँ हम देख रहे हैं तीनों ही रिएक्शन में किस प्रकार सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो निकल रहा है। तो किसी भी धातु के निष्कर्षण के समय जब अयस्क से उसका निष्कर्षण किया जाता है तो बहुत अधिक मात्रा में सल्फर डाइऑक्साइड प्रकृति में फैलती है। ज्वालामुखी से हम देखते हैं कि लावा के साथ बहुत सारी गैसेस भी निकलती हैं और इन गैसों में भी सल्फर डाइऑक्साइड की बहुत अधिक मात्रा पाई जाती है।
सिंक, सल्फर डाइऑक्साइड के लिए जो सिंक है, सल्फर डाइऑक्साइड विभिन्न तरीकों से ऑक्सीकृत होता है और ऑक्सीकृत होकर के ये सल्फर डाइऑक्साइड बनाता है और जब ये नमी से क्रिया कर लेता है तो ये दो प्रकार से अम्ल बना लेता है, H2SO3 और H2SO4। तो ये जब रिएक्शन करता है तो यहाँ देखिए, जब ये ही यही जो सल्फर डाइऑक्साइड है ये जब क्रिया करता है जल के साथ, तो सल्फर डाइऑक्साइड ऐसे तो क्रिया कर रहा है, ऑक्सीकृत हो रहा है, तो पहले SO3 बनाता है और ये SO3 फिर H2O से रिएक्ट होकर के H2SO4 बना लेता है। तो SO2 plus H2O is equal to H2SO3। इसी प्रकार SO2 ऑक्सीकृत होकर के SO3 में कन्वर्ट होता है और SO3 plus H2O से बनता है H2SO4। और ये जो H2SO4 है यही अम्ल वर्षा के रूप में हमारी प्रकृति में लगातार फैलता जा रहा है। सल्फर डाइऑक्साइड जो है ये भी काफ़ी हानिकारक प्रभाव हमारे पृथ्वी पर, हम पृथ्वी के लोगों पर, वनस्पति जगत पर, जंतु जगत पर, सब पर इनका दुष्प्रभाव देखने को मिल रहा है और लगातार इसकी मात्रा बढ़ती जा रही है, तो बहुत सारी बीमारियों का भी ये कारण बन रहा है। जैसे सल्फर डाइऑक्साइड जो है वो श्वसन नली, आँख, फेफड़े, इन सबको नुकसान पहुंचाता है। साथ ही हम देखते हैं कि प्रकृति में इसका जो मान है वो 2.5 ppm भी हो जाए तो ये ब्रोंकाइटिस या जो फेफड़े का कैंसर है उसको बढ़ाता है। यदि इतना हानिकारक होता है, जब हम पार्ट्स पर मिलियन की बात करते हैं तो हम बहुत कम सांद्रण की बात करते हैं, तो 2.5 ppm भी यदि SO2 का मान बढ़ जाता है प्रकृति में तो ये बहुत सारे फेफड़े संबंधी बीमारियों को जन्म देता है। साथ ही जो सल्फर डाइऑक्साइड है ये खांसी या सांस की कमी या जो फेफड़े के कोश होते हैं तो इन पर बहुत बुरा प्रभाव डालता है। सल्फर डाइऑक्साइड पेड़ पौधों को भी बहुत नुकसान पहुंचाता है। पेड़ पौधों की जो वृद्धि है वो भी कम होती है और जो पेड़ पौधों की हरी पत्तियां होती हैं वो भी लगातार जो पीली हो रही हैं उसका कारण भी सल्फर डाइऑक्साइड ही होता है। इस लक्षण को क्लोरोसिस कहा जाता है, जब पौधों की पत्तियां सल्फर डाइऑक्साइड के प्रभाव में पीली पड़ जा रही हैं तो इसे हम क्लोरोसिस कहते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड के कारण अम्ल वर्षा होती है, जैसा हमने देखा कि आगरे का जो ताजमहल है उसमें लगातार अम्ल वर्षा के कारण उसका जो संगमरमर है उसकी चमक जो है वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है, उसमें पीले रंग का एक लेयर जमता जा रहा है और लगातार यहाँ आसपास के जो औद्योगिक क्षेत्र हैं उनकी वजह से जो सल्फर डाइऑक्साइड उत्पन्न होता है ये जल के साथ मिलकर के H2SO4 बना लेता है और वही बारिश के जल के साथ जो आसपास के मॉन्यूमेंट्स है उसको ख़राब करता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि कैसे ये क्रिया करता है। तो जैसे संगमरमर की बात हम कहते हैं, मार्बल की बात कहते हैं, तो उसमें कैल्शियम कार्बोनेट होता है सी ए सी ओ थ्री, और जब ये H two S O four के साथ क्रिया करता है तो ये बन जाता है कैल्शियम सल्फेट, और कैल्शियम सल्फेट के साथ कार्बन डाइऑक्साइड और जल। तो ये कैसे आगरे के ताजमहल का जो मार्बल है उससे ये रिएक्ट हो रहा है और कैल्शियम सल्फेट जल और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित होता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं सल्फर डाइऑक्साइड के बहुत अधिक नुकसान भी हैं, जीवित जीवों पर तो है ही, अजीवित जो घटक है उन पर भी हम इसके नुकसान को समझ पा रहे हैं। इसके साथ हम लंदन में हुई एक घटना की बात करेंगे। तो लंदन धूम कोहरा नाम से स्पष्ट है कि ये लंदन की घटना है। तो यहाँ सल्फ्यूरस अम्ल, धूम कोहरा, जिसमें कि सल्फर डाइऑक्साइड का जो मान है 0.40 ppm और इससे भी ज़्यादा हो सकता है, तो वहाँ पर किलर स्मॉग बन जाता है, प्राणघातक धूम धूम कोहरा कहते हैं। ये जो लंदन धूम कोहरा है, ये घटना जो है वो लंदन में 1952 में हुआ था। उस समय ये धूम कोहरा उत्पन्न हुआ था जब वहाँ की वायु में सल्फर डाइऑक्साइड का मान 0.40 ppm से लगभग ज़्यादा हो गया था। तो 4000 लोगों की जान यहाँ पर गई थी। तो इसलिए इसका, इस घटना को हम किलर स्मॉग के नाम से भी जानते हैं। कैसे इसे हम दूर कर सकते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा को हम कैसे कर सकते हैं दूर, इसके बारे में हम जानेंगे। तो आ, कई बार हम आ, ये प्रयास कर सकते हैं कि जो ईंधन है उसमें सल्फ़र की जो अशुद्धियाँ हैं उसको दूर कर लें, और जब इनकी इन ईंधनों में सल्फ़र की अशुद्धि नहीं होगी तो सल्फ़र का ऑक्सीडेशन भी नहीं होगा और सल्फ़र डाइऑक्साइड बनेगा भी नहीं। इसी तरह से कारखानों से निकलने वाला जो सल्फ़र डाइऑक्साइड है, सल्फ़र डाइऑक्साइड युक्त गैसों को जब हम क्रिया कराते हैं कैल्शियम ऑक्साइड के साथ, तो C A O plus S O two plus half O two, जब इसके साथ ये क्रिया करेगा एस ओ टू, तो ये बन जाता है कैल्शियम सल्फेट में। तो कैल्शियम सल्फेट बना, और ये दूसरे जो क्षार हैं जैसे कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जैसे चूने का पानी है, उसके द्वारा भी जो एस ओ टू है वो कैल्शियम सल्फाइट और जल में परिवर्तित हो सकता है। अगला हम देखेंगे कि जो मैग्नीशिया है, मैग्नीशिया का जो लेयर है, जैसे इसमें हम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड लेते हैं M G O H whole twice plus S O two, तो ये भी परिवर्तित होता है M G S O three magnesium sulphite में और जल निकलता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड की मात्रा धीरे-धीरे कम की जा सकती है।